आज की कहानी है बोलने वाली गुफा गुफा खाली थी शेर ने सोचा अवश्य यहां रहने वाला जानवर बाहर गया है रात होते होते वह गुफा में वापस जरूर आएगा ऐसा करता हूँ कब तक यहीं छुपकर बैठता हूँ जब वह जानवर आएगा तो उसे मार कर खा जाओंगा और अपनी भूख मिटाओंगा वह गुफा में एक कोने में छुपकर बैठ गया वह गुफा दक्षिपुच नामक गीदर जैकल की थी जब वह लोट कर आया और गुफा के पास पहुँचा तो देखा कि शेर के पंजों के निशान उसकी गुफा के अंदर जा रही है लेकिन बाहर आते हुए पंजों के निशान उसे दिखाई नहीं पड़े वह समझ गया कि उसकी गुफा में कोई शेर गया है उसे यह भी संदेह था कि वह अब भी अंदर ही बैठा हुआ है यह पता लगाने की शेर गुफा में बैठा है या नहीं उसे एक युक्ति निकाली गुफा के द्वार पर खड़ा होकर वह तेज आवाज में बोला मित्र मैं वापस आ गया हूँ तुमने कहा था कि मेरे वापस आने पर तुम मेरा स्वागत करोगे लेकिन तुम तो चुप हो क्या बात है तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो जब गीदर की आवाज शेर के कानों में पहुँची तो उसने सोचा कि ये गुफा अवश्य गीदर के आने पर उसका स्वागत करते हुए कुछ कहती है शायद मेरे यहां होने के कारण आज यह चुप है अगर गुफा कुछ न बोली तो कहीं गीदर को संदेह न हो जाए और वह वापस न चला जाए इसलिए वह गरच कर बोला आओ मित्र तुम्हारा स्वागत है जल्दी अंदर आओ शेर की गरच सुनकर गीदर डर गया वह उल्टे पैर वहां से भाग गया इधर शेर बहुत देर तक गीदर ने अंदर आने की प्रतीक्षा करता रहा लेकिन सब व्यर्थ रहा अंत में उसे समझ आ गया कि गीदर उसे मूर्ख बना कर भाग गया है शेर को अपनी मूर्खता पर बहुत क्रोध आया किन्तु अब वह क्या करता शिकार उसके हाथ से निकल चुका था बोलने वाली गुफा कहानी की सीख बोलती गुफा कहानी मोरल भविश के संकट को भामकर जो बचने की युक्ती निकाल ले वह बुद्धिमान होता है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृप्या लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें